हिंदी दिवस हर साल 14 सितंबर को देश भर में मनाया जाता है। वर्ष उन्नीस सौ उनचास में आज ही के दिन संविधान सभा ने एकमत होकर इसे भारत की राजभाषा के रूप में स्वीकार किया था। इसी महत्वपूर्ण निर्णय के बाद यह तय किया गया कि इसे हर क्षेत्र में प्रसारित किया जाएगा। 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को हिंदी को भारत की आधिकारिक भाषा के रूप में स्वीकार किया गया था।
भारत में 14 सितंबर को हर साल हिंदी दिवस मनाया जाता है। इस दिन भारत के विधानसभा द्वारा आधिकारिक तौर पर हिंदी भाषा राष्ट्रभाषा के रूप में स्वीकार की गई थी। 14 सितंबर उन्नीस को ही भारत के घटक विधानसभा द्वारा हिंदी भाषा को भारतीय गणराज्य की आधिकारिक भाषा के तौर पर अपनाया गया। इस दिन स्कूलों, कॉलेजों और कार्यालयों में छात्रों तथा स्टाफ को हमारी राष्ट्रीय भाषा का महत्व बताया जाता है। इस दिन विभिन्न हिंदी कहानी, लेखन, कविता और बच्चों द्वारा मजेदार हिंदी नाटकों का भी आयोजन स्कूल में किया जाता है। ये दिन अपने आप में बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस आधुनिक युग में भी लोगों को हिंदी भाषा के महत्व को याद दिलाया जाता है। हिंदी दिवस पर लोगों के दिलों में देशभक्ति भी जागृत होती है। INBCN news के लिए रूपा पंडित, ब्यूरो रिपोर्ट।